क्वेश्चन देखा और देखते ही सही आंसर पे टिक कर दिया। जी हां दोस्तों, आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी ही अमेजिंग tricks लेके आया हूं जिन्हें सीखने के बाद आप सिर्फ क्वेश्चन को देखते ही उसका सही आंसर पहचान लोगे और अपने exam को बहुत अच्छे मार्क्स से क्रैक कर लोगे। फिर चाहे आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, चाहे एसएससी की, बैंकिंग की, रेलवे की, यूपीएससी की, मैटर नहीं करता है। आपका आज ग्रामर को देखने का नजरिया बदलेगा और exam से जस्ट पहले कुछ ऐसी बातें समझ में आएंगी, वो रस मैं आपको देके जाऊंगा जो आपको अच्छे मार्क्स गेन करने में बहुत हेल्प करेगा। तो किस बात का इंतजार है दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं Although का इस्तेमाल, कि exam में कैसे पहचाने कि Although आएगा कि नहीं आएगा, या Although यहां पे गलत लगा हुआ है या लगना चाहिए, कैसे देखते ही पहचाने। ध्यान से सुनो, जहां भी Although होगा ना उसकी हिंदी से हमें कोई लेना देना नहीं है। हमें यह देखना है कि जहां Although होगा क्या वहां पर एक कंट्रास्टिंग सिचुएशन है। कंट्रास्टिंग सिचुएशन इसका मतलब क्या हुआ, यानी दो ऐसी चीजें जो एक दूसरे के बिल्कुल उलट है। फॉर एग्जाम्पल, बारिश हो रही है, धूप निकल रही है, पढ़ाई नहीं की टॉप कर गए, विराट कोहली ने सेंचुरी नहीं मारी, इंडिया मैच जीत गया, नहाए नहीं फिर भी खुशबू आ रही है। इस तरह की जो कंट्रास्टिंग सिचुएशन होती है, सलमान खान है, विवेक ओबराय भी है, तो दोनों चीजें एक साथ नहीं होती ना, बिल्कुल उलट सा होता है ना, एक कंट्रास्ट होता है। तो अगर ऐसी सिचुएशन है सेंटेंस में, वहां तो Although आ जाएगा, वरना Although नहीं आएगा। एग्जाम्पल देख लेते हैं, फिर exam में आए क्वेश्चन भी आप, आप सॉल्व करोगे, मैं नहीं करूंगा, आप देखते ही सॉल्व कर लोगे। चलो एग्जाम्पल देखो ना, although I was tired I continue to study. Tired था भाई मैं, टायर्ड था, थका हुआ था, थके हुए का मतलब पढ़ाई तो करूंगा नहीं, फिर भी पढ़ लिया। तो यहां क्या आ गया, I continue to study. तो यहां पे Although क्यों आया, कंट्रास्टिंग सिचुएशन को दिखा दिया। ऐसे ही although I have seen this movie several times I still cry at the end. बहुत बार मूवी देख रखी थी फिर भी मैं रोज आता हूं। तो यहां भी दोनों सिचुएशन अलग है ना, देख रखी थी फिर भी रो रहा है, ये क्या हो गया, कंट्रास्टिंग सिचुएशन। जहां भी कंट्रास्टिंग सिचुएशन है वहां पे क्या आ जाएगा, Although आ जाएगा। चलो लेके चलता हूं exam रूम में आपको, exam हॉल में आ जाओ, आ जाओ भाई आ जाओ, ये रहा exam हॉल, आपके सामने क्वेश्चन है, बस ये देखो कंट्रास्टिंग सिचुएशन है, है लगा दो Although, वरना नहीं लगाना। चलो देख लेते हैं, she is young, वो जवान है, चलो जी हमने भी मान लिया भाई वो जवान है, यंग है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। She is very independent, वो बहुत आजाद है। कभी भी एक बात बताओ, जो बहुत छोटा होता है, जो बहुत ही यंग होता है, क्या वो इंडिपेंडेंट हो जाता है? क्या उसको आ, आपको, आपको फ्रीडम दे दी घर वालों ने, चाहे मर्जी चले जाओ, कुछ भी कर लो, अलग सिचुएशन हो गई ना, यंग भी है, इंडिपेंडेंट भी है, क्या आना चाहिए, Although आना चाहिए क्या? हाँ देखते ही पता चल गया, अरे सर Although आएगा, इसका मीनिंग तो ये निकल रहा है, है ना। ऐसे चलो आगे बढ़ते आगे बढ़ते आगे बढ़ते जल्दी से देखते हैं। ऐसे ही क्वेश्चन देखो, ये exam में आए क्वेश्चन नहीं, मेरे अपने क्वेश्चन नहीं है, आपके प्रीवियस ईयर में जो कंपेटिटिव exam है ना उसमें से निकाले हुए क्वेश्चन है, वही है। ये ऐसा ही कोई क्वेश्चन आपके सामने आएगा। देखो ना, ही गॉट एन ए, उसे ए ग्रेड मिला, अच्छी बात है, हम खुश हो गए। फिर ब्लैंक आया, he was ill, अब भाई ए ग्रेड मिल गया, बीमार था, दोनों कंट्रास्टिंग सिचुएशन है, बिल्कुल है भाई, बीमार आदमी को एक काम मिलेगा वो तो फेल हो जाएगा। तो ये कंट्रास्टिंग सिचुएशन क्या Although लगाऊं, क्या ऑप्शन में है, डक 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 डक, ये रहा भाई ऑप्शन में लगा दिया, बात खत्म, ज्यादा सोचने की भी जरूरत नहीं है। ऐसे एक और क्वेश्चन है आपके सामने, ये रहा भाई, she is intelligent, she is diligent, क्या यहां कंट्रास्टिंग सिचुएशन है? बिल्कुल भी नहीं है भाई, इंटेलिजेंट है, डिलीजेंट है, दोनों चीजें अच्छी है ना, यहाँ कोई कंट्रास्ट थोड़ी, उल्टा थोड़ी है, बिल्कुल नहीं। तो क्या यहाँ Although लगा दूं क्या? हाँ मैं तो पागल हो जाऊंगा, मेरा दिमाग खराब हो जाएगा, मैं Although लगा के आ जाऊंगा, नंबर कटवाऊं। नहीं भाई, अब ऐसा नहीं होगा, मुझे Dear Sir ने बता दिया है कि कंट्रास्टिंग सिचुएशन होगी, वही Although आएगा, वरना नहीं आएगा। ये ट्रिक थी, बताओ ट्रिक में मजा आया कि नहीं? मजा आया तो अभी वीडियो को लाइक करो। मैं एक और क्वेश्चन कर रहा हूं भाई, जल्दी से वीडियो को लाइक करके अपना प्यार दिखाओ अगर आपको मजा आ रहा है। ऐसे ही मजे में और करेंगे हम। ऐसे आ जाओ, ये वाला देखते हैं। He turned up for work on time. Turned up का मतलब कि वहां मौजूद हो गया, वहां आ गया, टाइम पर आ गया। ब्लैंक है, he was unwell, वो बीमार था, अनवेल था। क्या दोनों कंट्रास्टिंग सिचुएशन है? हाँ भाई, अगर मेरी तबीयत खराब हो जाती है तो मैं तो ऑफिस जा ही नहीं पाता, मैं तो कहता हूं ना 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 मैं नहीं जा पाऊंगा। वो बेचारा तबीयत खराब था फिर भी टाइम पर आके खड़ा हो गया, कैसा आदमी था। दो कंट्रास्टिंग सिचुएशन है, है, है। तो क्या लगा दो, क्या Although लगा दूं? हाँ लगा दो। सर कॉम्पिटिटिव exam में इतना आसान पूछा जाता है? हाँ भाई इतना ही आसान पूछा जाता है, मेरी कोई गलती नहीं है। या तो आपको समझ में अब आसान तरीके से आ गया इसलिए ये आसान लग रहा है, या फिर मैं कह सकता हूं कि इसी तरह के क्वेश्चन आते ईजी होते हैं। तो याद रखना कंट्रास्टिंग सिचुएशन Although आ जाएगा, बात खत्म है। इंपॉर्टेंट बात, Although कभी सेंटेंस के लास्ट में नहीं आएगा, या तो शुरुआत में आ जाएगा या बीच में आएगा, लास्ट में नहीं आएगा। इनकेस अगर आपका कोई सा भी exam है उसमें थोड़ा और डिफिकल्ट लेवल बढ़ जाता है तो वो उसके लिए बता रहा हूं। आइए कुछ और इसी तरह के conjunctions देखते हैं और उनके एरर्स देखेंगे। कुछ और एग्जाम्पल मैंने आपके लिए लिखे हुए हैं, इन्हें भी देख लेना, समझ में आ जाएगा और अच्छे से। अच्छा, अब मैं एक ऐसे conjunction के बारे में बात करने वाला हूं जो exam में भरपूर पूछा जाता है, मुझे समझ नहीं आता है बार बार क्यों पूछा जाता है। मैं उसका भी आपको रस बताता हूं, ट्रिक बताता हूं, हर वर्ड के ट्रिक बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो बड़े ध्यान से देखनी है आपको। वो conjunction है Either और और Neither Nor. बहुत दिमाग खराब होता है ना, अभी ट्रिक बताऊंगा ना, ये हलवा लगेगा आपको। क्या है ट्रिक, ध्यान से सुनो भाई। Either और का मतलब होता है जहां आपको दो ऑप्शन दिए गए होते हैं, या तो ये ले लो या ये ले लो, ठीक है, बस इतनी सी बात। हाँ इतनी सी बात है, जहां कोई दो ऑप्शन दिए गए होते हैं, यहां पे वो कंट्रास्टिंग सिचुएशन नहीं है, जो दो उल्टी चीजें नहीं है, दो एक दूसरे के जो कॉन्ट्रेरी थी वो चीजें नहीं है। यहां पे क्या है, यहां बराबर की चीजें हैं, ऑप्शन में है, या तो ये ले लो या ये कर लो, या ये या ये, इस तरीके से। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप ट्वेल्थ के बाद या तो एलएलबी कर सकते हो या बीए कर सकते हो, ऐसे ऐसे, ठीक है। अब इसमें क्या पूछता है वो भी बताता हूं, लेकिन उससे पहले Neither Nor वाला भी पूछ लो। अब Neither Nor क्या होता है? कुछ भी नहीं होता। Either और में पॉजिटिव बात हो रही थी, या तो ये या तो ये, Neither Nor में नेगेटिव बात होती है। एन फॉर क्या होता है? अच्छा बताओ, एन फॉर नेगेटिव ना, ऐसे एन फॉर Neither, इस तरीके से याद रख लेना इसको। इसमें क्या होगा Neither Nor में, ना तो ये ना तो ये, ना तो मैं शाहरुख खान से मिलूंगा ना ही सलमान खान से मिलूंगा, इस तरीके से समझ लो। ना तो विराट कोहली ने रन करे ना तो रोहित शर्मा ने करे, इस तरह से, इस तरह से जहां दोनों ही चीजें नहीं हुई हैं वहां पे Neither Nor आ जाएगा। एग्जाम्पल जल्दी से आपके सामने लिख के बताता हूं, फिर ट्रिक बताऊंगा बड़े मजे से, ठीक है। Either पूजा और विमल वॉज, ये विमल वो खाने वाला नहीं है, वॉज प्रेजेंट, ठीक है। तो भाई या तो पूजा या फिर विमल प्रेजेंट था, या तो पूजा प्रेजेंट थी या फिर विमल प्रेजेंट था। अब सवाल क्या पूछा जाएगा exam में, आ जाते हैं एग्जामिनर के बारे में बता देता हूं, किसी से बताना मत कि मैंने आपको ये ट्रिक बता दी है, ध्यान से सुनो ट्रिक क्या है इसको करने की, आपके exam में कैसे सवाल आएगा, ठीक है। सवाल पूछा जाएगा यहां से, ये असली खेल शुरू होता है यहां सिंगुलर और प्लूरल का। एक इसके साथ में एक छोटा सा रूल है, ट्रिक है, वो क्या है वो याद रखनी है हमें। यहां ना जो कभी भी वर्ब आएगी ये वॉज है, ये वर्ब भी तो हो सकता था, हो सकता था ना, क्यों वॉज आया याद रख लेना। अगर ये सिंगुलर है, पूजा सिंगुलर है, विमल सिंगुलर है, ये दोनों ऑप्शन क्या है मेरे, ये सिंगुलर ही है ना भाई, सिंगुलर ही, किसी को कोई डाउट तो नहीं है, ये सिंगुलर है, एक है, एक की बात हो रही है, पूजा एक ही लड़की तो है, पूजाज थोड़ी है, ऐसे ही विमल है, विमल्स थोड़ी है, ठीक है। तो यहां क्या है, दोनों ही जो मेरे ऑप्शन है वो क्या है, सिंगुलर है, तो वर्ब भी क्या आ जाएगी, सिंगुलर आ जाएगी। समझ में आया सर? बहुत आसान था, इसमें क्या था, हलवा था, हाँ हलवा ही तो था, वही खाना है। दूसरा सुनो, अगर ऐसा भी तो हो सकता है कि दोनों प्लूरल हो जाएं, फिर क्या करोगे? अरे भाई सीधी सी बात है, कॉमन सेंस है, इसमें कौन सा बहुत बड़ा रूल है, ये रूल वूल नहीं है भाई, सीधी सी ट्रिक है। प्लूरल है तो क्या हो जाएगा, प्लूरल वर्ब आ जाएगी, फिर ये वॉज नहीं होगा, फिर क्या हो जाएगा, वर हो जाएगा, ठीक है। अब एक और सिचुएशन चलो मैं आपके सामने रखता हूं, थोड़ा और भेजा फ्राई करते हैं। अगर एक सिंगुलर है एक प्लूरल है, फिर क्या करोगे? एक सिंगुलर है एक प्लूरल है, फिर क्या करोगे? कुछ नहीं करेंगे, सिंगुलर को पहले रखेंगे, प्लूरल बाद में आएगा, और वर्ब भी क्या आएगी, प्लूरल हो जाएगी, वर्ब भी क्या हो जाएगी, प्लूरल हो जाएगी। सर ये तो बहुत सारे रूल हो गए ना, ना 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 कुछ भी रूल नहीं हुआ। क्या सिंगुलर है तो बात ही खत्म है, सिंगुलर ही हो जाएगा, प्लूरल है तो बात ही खत्म है कि वर्ब भी प्लूरल हो जाएगी। बस एक ही तो सिचुएशन बनती है जहां इनमें से एक सिंगुलर है दूसरा प्लूरल है, फिर क्या होगा कि भाई प्लूरल ही वर्ब होगी और प्लूरल वाला बाद में लिखा जाएगा। इतनी सी बात है। और ये जो मैं बातें बता रहा हूं मैं आपको बहुत एडवांस बातें बता रहा हूं, बहुत बड़े लेवल की बातें बता रहा हूं जो exam, बड़े से बड़े exam में आपसे पूछी जा सकती हैं, कोई कोर कसर नहीं। ट्रिक समझ में आई? आई समझ में? बेइंतहा सवाल पूछे गए हैं कंपेटिटिव exam में, आइए वो सॉल्व करा देता हूं ना, बात ही खत्म है। वो कहते हैं ना कि precious gold doesn't fear the flame, वो वाली बात है। तो आओ भाई, कौन कौन से क्वेश्चन थे हमारे पास इसमें पूछे गए थे, नंबर बता देते हैं हम जल्दी से। 14 15 पे है एक तो, आ जाओ जी 14 15 देख लेते हैं क्या सवाल आया हुआ है। मैं बार बार कह रहा हूं ये मेरे क्वेश्चंस नहीं है, ये exam में आए हुए क्वेश्चन है, देखो कितने आसान है। आ, चलो थोड़ा और आसान वाला पंद्रह, ये वाला देख लेते हैं। He did not mention neither the deposit और द रेट. अब मुझे बताओ इसमें गलती कहाँ है? भाई सीधी सी बात है, जहां भी Neither था वहां तो Nor होना था, ये और कैसे आ गया? ये काफी आसान था ना, बिल्कुल। तो यह गलती कौन से पार्ट में हो रही है? यहाँ पे गलती हो रही है फोर्थ पार्ट में, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ हो जाएगा। हो जाएगा जी, बिल्कुल हो जाएगा, हाँ जी फोर्थ हो जाएगा। यहाँ पे और नहीं आएगा, Nor आएगा। ये तो आसान सा था। उसके बाद और क्वेश्चन देखते हैं। मैं आपको पहले थोड़े से आसान लेवल के कराऊंगा ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए, बाकी बाद में देखेंगे थोड़ा advance. The child wanted dash the doll और the game for her birthday. अब ध्यान से देखो, बच्चा क्या चाहता है, चाइल्ड क्या चाहता है, यहाँ दो ऑप्शन है क्या, या तो डॉल चाहता है या गेम चाहता है, दो ऑप्शन है, इक्वल ऑप्शन है, दोनों में से एक चाहिए ना, Either और लग जाएगा ना, तो लगाओ ना, किसने रोका है? यहाँ पे क्या Neither लगा दूं क्या? हाँ मेरा दिमाग खराब हो गया, मैं Neither लगाऊंगा, मुझे तो exam पास करना ही नहीं, मुझे नौकरी चाहिए ही नहीं, मुझे एंट्रेंस में पास होना ही नहीं, तो मैं Neither लगा दूंगा। लेकिन अगर मुझे थोड़ी सी भी अकल है, अगर मैंने थोड़ा सा भी Dear Sir का वीडियो देखा था, मैं यहाँ बड़े प्यार से एकदम कॉन्फिडेंस के साथ यहाँ क्या लगा दूंगा, Either लगा दूंगा। क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल क्लियर है। आगे बढ़े। Either the teacher dash the guard saw the child. Sir ये तो बहुत आसान है, सर इतना आसान आसान क्यों करा रहे हो? भाई मैं नहीं करवा रहा, ये मैं नहीं करा रहा, आपके, आपके exam में एग्जामिनर ने ये एसएससी वगैरह, ये बैंकिंग वगैरह में ये सवाल वहां से आए, मैंने नहीं करे। तो ये लेटेस्ट क्वेश्चंस हैं जो मैं आपके लिए लेके आया हुआ हूं। आगे देखते हैं और क्या है जी। Dash you nor I can match his skills. यहां भी दो चीजें थी, दोनों के बीच क्या था, एक ऑप्शन था जो नेगेटिव में था। Nor देखते ही दिमाग में बत्ती जल जानी चाहिए कि यहां क्या आना चाहिए, यहां पे Neither आना चाहिए। और आगे बढ़ जाऊं क्या? हाँ सर ये वाले हमें करने दो ना, ये दो क्वेश्चन सर हमें करने दो, इन दो के आंसर आप जरा ट्राई करो ना, मजा आएगा। आओ कुछ और tricks बताता हूं और उनको भी इसी तरह से सॉल्व कराता हूं। भाई हम तो tricks लगाएंगे exam में, अपना टाइम बचाएंगे और जॉब पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अभी कुछ और tricks बताऊंगा जो आपके माइंड को बहुत रिलैक्स कर देंगी। कोई डाउट आ रहा हो या आगे कोई डाउट आए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो, पर्सनली मैं रिप्लाई करता हूं। Dear Sir काशिफ की आईडी से मैं हर बच्चे को रिप्लाई करने की मेरी कोशिश रहती है, तो बिल्कुल घबराने की बात नहीं है, मैं आपके साथ खड़ा हुआ हूं, ठीक है। आइए अब देखते हैं Not Only But Also बहुत इस्तेमाल होता है, बहुत आसान है। मैं सीधा सीधा बस इसके इस्तेमाल पे जाता हूं कि exam में क्या पूछा जाएगा वो सुन लो। भाई Not Only But Also Hindi से पढ़ोगे ना कुछ नहीं हो पाएगा। भाई ये जब इस्तेमाल होता है जब हम किसी दो लोग दो, दो तारीफें कर रहे होते हैं कि वो सिर्फ यही नहीं है, वो ये भी है, वो सिर्फ यही नहीं करता, वो ये भी करता है, इस तरह की बात। जैसे विराट कोहली सिर्फ क्रिकेट नहीं खेलते, वो एक्टिंग भी करते हैं, तो इस तरह की बात होती है। आप सिर्फ टीचर ही नहीं हो, आप एक अच्छा इंसान भी हो, ऐसे बोल देते ना, तो वही वाली बात है। तो अब इसमें सवाल क्या पूछा जाएगा वो देखते हैं, लेकिन उससे पहले एक एग्जाम्पल आपको दिखा देता हूँ कैसे इस्तेमाल होते हैं। He visited not only his mother but also his friend, कि वो सिर्फ अपनी मम्मी के घर नहीं गया, अपने फ्रेंड के घर भी गया, तो इस तरह से इस्तेमाल हो जाता है। अब सर जल्दी से हमें बताओ ना, exam में क्या होता है, exam में क्या होता है। Exam में आपसे जो पूछा जाएगा वो ये होगा, ट्रिक सुनो ध्यान से, ध्यान से, ये सारी बातें एक तरफ, और इसके अंदर जो वर्ड यूज होता है पैरेललिज्म, वो इसका मतलब क्या होता है, क्या हो गया, जबान भी लड़खड़ा गई, पैरेललिज्म क्या हो गया, इसका मतलब ये होता है कि अगर Not Only But Also का इस्तेमाल हो रहा है, वहाँ ये देख लेना कि जो टेंस लगा हुआ है दोनों सेंटेंसेस में क्या वो सेम ही है, हमेशा सेम होना चाहिए। जो हेल्पिंग वर्ब है क्या वो सेम टेंस की है, सेम होनी चाहिए, बस इतना आप मेक श्योर कर लेना। कैसे, कैसे देखो ना जल्दी से इसको देखो, he is Not Only intelligent, वो सिर्फ इंटेलिजेंट ही नहीं है But Also वर्कड हार्ड। यहां तो प्रेजेंट में था, यहां ये वर्कड यानी किसमें चला गया, पास्ट में चला गया, कर दी ना गलती, ये हो गई गलती, ये आपसे पूछा जाएगा exam में। तो यहां गलती कहां थी, वर्कड में थी। ये क्या होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था, यहां पे ये इस तरह से नहीं होना चाहिए था, कुछ भी हो जाता लेकिन ये पास्ट में ना आता, बस इतना याद रखना, ठीक है। चलो नेक्स्ट ऐसे देखते हैं, I like Not Only Maggi But Also I am eating rice. यहां भी ना ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस में आपने बात कह दी, और यहां क्या बात हो रही थी, यहां प्रेजेंट इंडेफिनिट में बात हो रही थी। तो ये तो दोनों टेंस एक नहीं है, अलग अलग टेंस है, तो क्या ये गलत है? हाँ इसमें गलती है और हमने पकड़ ली गलती। नेक्स्ट देख लेते हैं, she is Not Only intelligent But Also has a heart of gold. अब यहां देखना, यहां सर यहां तो प्रेजेंट में दोनों, इसमें क्या गड़बड़ है बाबू, गड़बड़ है, ध्यान से सुनो ना। यहां पे तो यूं कहा गया था she is Not Only intelligent, ये एक सेंटेंस था, इज लगा के बना दिया था कि वो सिर्फ इंटेलिजेंट नहीं है But Also, यहां पे जो पैरेललिज्म यानी यहां पे ये सेम होना चाहिए था, सेम नहीं हुआ। अब यह पास होने की बात हो गई, has a heart of gold. अगर यहां भी हैज होता, अगर यहां भी हैज होता तो तो सही था, लेकिन यहां इज है और यहां पे आपने हैज लगाया, ये दो अलग-अलग चीजें कैसे आपने घुसा दी, ये गड़बड़ है। तो टेंस सेम होना चाहिए या जो हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल हो रही है वो सेम होनी चाहिए, सीधी सादी भाषा में, ठीक है, क्लियर हो गया। आइए देखते हैं कुछ और tricks. Since को देखते ही पहचानने की क्या ट्रिक है वो सुनो। जहां भी Since होगा वो अपने आप में सिर्फ दो बातें कर रहा होता है, या तो टाइमिंग को दिखा रहा होता है, जो मैंने आपको टेंस की वीडियो में भी सिखाया हुआ है कि कोई फिक्स टाइमिंग होती है, डेफिनेट टाइमिंग होती है, उसको दिखाने के लिए Since लग जाता है। लेकिन आपके एग्जामिनर इतने, इतने ज्यादा सीधे साधे नहीं है वो लोग, वो आपसे थोड़ा टफ क्वेश्चन पूछते हैं। टफ कैसा पूछते हैं, Since का जो दूसरा इस्तेमाल होता है जो रीजन बताने के लिए होता है, उसका सवाल आता है आपका Error Detection के अंदर। भाई ये क्या होता है, याद रखना, जब आप कोई रीजन बताते हो और एक ऐसा रीजन बताते हो जो इंपॉर्टेंट नहीं होता बताना, लेकिन फिर भी आप बोल देते हो क्योंकि मैं गरीब था इसलिए मैं पढ़ नहीं पाया, तो यहां मैं कहना यह चाहता हूं मैं पढ़ नहीं पाया क्योंकि तो मैं ऐसे ही बोल रहा हूं। जहां रीजन इंपॉर्टेंट नहीं होता, जो बात कही जाती है आगे वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, वहां Since आता है। समझ में आया? बिल्कुल समझ में आ गया। समझ में, एग्जांपल देख लो ना और अच्छे से क्लियर होता है। Since he had not studied hard he failed his exam.
क्योंकि उसने मेहनत नहीं की थी वो exam में फेल हो गया। असली बात तो ये थी, मैं ये नहीं कहना चाहता था कि क्योंकि उसने स्टडी नहीं की थी, ये नहीं कहना चाहता था, मैं तो ये कहना चाहता हूँ फेल हुआ, ये इंपॉर्टेंट है। याद रखना exam में क्या देखोगे, अगर कोई ऐसी बातें हैं, दो ऐसी बातें हैं जिसमें एक वजह बताई जा रही है, ऐसी वजह बताई जा रही है जो वजह इंपॉर्टेंट नहीं है, उस वजह की वजह से जो हुआ है वो इंपॉर्टेंट है, वहां हम Since लगाते हैं। ऐसे ही Since he was tired, भाई वो क्योंकि वो थका हुआ था, अब थके होने के बाद हुआ क्या, रिजल्ट क्या निकला, रिजल्ट ये निकला ही टुक सम रेस्ट। कहना तो ये चाह रहा था कि वो आराम किया उसने, क्यों किया वो जब बता दी, लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या थी, ये थी। ये exam में होता है। आओ exam का देखते हैं क्वेश्चन, जल्दी से देखो ना सर, सर दिखाओ ना मुझे क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 25 जल्दी निकाल लो, जल्दी निकाल लो, आपका टाइम ना बचे ना, इसलिए मैंने जल्दी जल्दी से क्वेश्चन देख लिए थे आपके लिए। चलो जी आगे क्वेश्चन नंबर 25 ये रहा, you look tired, why don't you take some rest. या दो बातें थी, you look tired, अब इसमें बता रहा था ए सही है, बी सही है, सी डी, या एक ऐसी बात नहीं है कि वजह बता रहे ना, Since you look tired, क्योंकि तुम थके हुए दिख रहे हो तो तुम्हें क्या करना चाहिए, आप थोड़ा आराम क्यों नहीं कर लेते। तो क्या यहां इसका आंसर मेरा बी हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा, कोई दिक्कत है नहीं, जरा भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये बड़ा ऑब्वियस था। चलिए आगे बढ़े, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। भाई तुम्हारी शादी वादी नहीं होगी, मैं बता रहा हूं तुम्हारी शादी वादी नहीं होगी, हाँ जब तक कि तुम आईआईटी या फिर नीट ना निकाल लो। यहां पे एक कंडीशन रख दी मैंने, किसी काम के ना होने के चांस तो पूरे थे, लेकिन लेकिन मैंने रोका, मैंने कंडीशन रखी कि ये काम हो सकता है अगर ये हो जाए, जब तक ये नहीं होगा तब तक ये काम नहीं होगा। ऐसी ही कंडीशन आपको exam में ढूंढनी है उस सेंटेंस में, अगर ऐसी कोई कंडीशन है जिसकी वजह से वो काम हो सकता है तो वहां आता है Unless. और इसको समझना ही बड़ा आसान है, Unless मतलब इससे कम नहीं, ये तो कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी। आओ देख लेते हैं कैसे। He will be sick, वो बीमार है भाई, पक्का बीमार होगा, लिख के रखो बीमार होगा भाई, लिख के रखो बीमार होगा, ठीक है। Unless, Unless, Unless लगा के मैंने क्या कहा, ही स्टॉप्स ईटिंग, खाना बंद कर दे सही हो जाएगा, मोटू कप्पू रखा है इतना ना खाए सही हो जाएगा। तो यहां क्या रखी, जब कंडीशन रखी, ये क्या था, एक एक्शन था, एक एक्शन था, एक कंडीशन थी। अगर exam में क्वेश्चन के अंदर, आपके क्वेश्चन के अंदर एक कंडीशन दिख रही है कि हाँ ये हो सकता है, ये अगर हो जाए तो, तब हम क्या लगाते हैं, Unless लगाते हैं। आपका दिमाग वहीं चलना चाहिए। Unless अगर आपके ऑप्शन में है, अगर आपके ऑप्शन में Unless है तो आपको सेंटेंस में देखना है क्या ऐसी कोई कंडीशन है क्या, दया पता तो लगाओ। इस तरह से आपको सोचना है, ठीक है। आपके फेफड़े खराब हो जाएंगे, Unless आएगा आप फिल कर दो, ठीक है। चलो जी, ऐसे you don't need to go, आपको जाने की जरूरत नहीं है, रुको रुको रुको, जाने की जरूरत नहीं है, जाने की जरूरत नहीं है, Unless you want to. हाँ इससे कम नहीं, अगर आप जाना चाहते हो फिर चले जाना, वरना आपको जाने की जरूरत नहीं है। इसी तरह के exam में क्वेश्चन आया हुआ है, भाई जल्दी से exam का क्वेश्चन देख लेते हैं। Exam में क्वेश्चन है, law can never be enforced, law को कभी भी इन्फोर्स नहीं किया जा सकता है, और फिर ब्लैंक है, फियर सपोर्ट्स इट, डर उसको सपोर्ट करता है। तो इसका ये, ये ना, ये कोई कंडीशन नजर आ रही है कि नहीं, फील कर पा रहे हो? हाँ, कि लॉ को कभी भी इन्फोर्स नहीं किया जा सकता, लॉ को अप्लाई नहीं किया जा सकता Unless, जब तक के फियर को सपोर्ट ना करे, फियर उसको सपोर्ट ना करे। तो क्या यहाँ Unless आ जाना चाहिए था? बिल्कुल आ जाना चाहिए था। बाकी ऑप्शन आप रख के देखोगे ना, बहुत अटपटे लगोगे, आपको खुद हंसी आएगी कि क्या रख रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे क्या थी, कंडीशन थी भाई, कंडीशन ये हो जाएगा तो तो लॉ इन्फोर्स हो जाएगा, लॉ अप्लाई हो जाएगा। इसी तरह से कुछ और Tricks देखते हैं। भाई कल शादी में गोलगप्पे तो थे ही, साथ ही साथ दूध जलेबी भी थी। ओ हो हो हो, हम कहते हैं ना इस तरह की बातें जहां हम दो चीजों का जिक्र करते हैं जिसमें हम दूसरी चीज पर, जो दूसरी चीज होती है उसमें थोड़ा ज्यादा जोर दे देते हैं। जैसे मैंने यहां पे कहा कि गोलगप्पे तो थे, हाँ गोलगप्पे थे, साथ ही साथ क्या थी, जलेबी भी थी, दूध जलेबी भी थी। तो दूध जलेबी जब हम वो बोलना होता है तो हम As Well As लगा दिया करते हैं। यही आपसे एग्जामिनर करेगा, सुन लो मैं जूस बता रहा हूं, एग्जामिनर क्या आपसे छुपी हुई बातें पूछने वाला है। वो आपको कोई ऐसा सेंटेंस देगा जहां दो चीजें होंगी जिसमें एक पर फोकस कराया जाएगा, एक तो है ही, साथ ही साथ ये भी हो रहा है, तो वहां आपको As Well As लगा देना है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। तो As Well As क्या होता है, एम्फेसिस देने के लिए किसी चीज पर, किसी दूसरी चीज पे, कोई सेकंड चीज होगी उस पे एम्फेसिस देने के लिए, ठीक है, सेकंड थिंग पे। एग्जांपल देखो ना, क्लियर हो जाएगा। शशि, शशि तो थी, As Well As her supporters, यहां पे क्या आ गया, As Well As her supporters. Shashi तो थी भाई, शशि थी, शशि से हमें कोई परेशानी नहीं है। उसके सपोर्टर्स भी क्या कर रहे थे, उन्होंने भी क्या कर दिया, ग्राउंड को लीव कर दिया, ग्राउंड को छोड़कर चले गए। तो मेन फोकस किस पे था, उसके सपोर्टर्स पे था, ठीक है। ऐसे ही शी, यहां कोई लड़की थी, she as well as you are tired of this work, वो तो थकी हुई थी, साथ ही साथ तुम भी, तुम भी कुछ कम नहीं हो, तुम भी थक गए थे। अब, अब exam में आपसे जो गलती कराई जाएगी वो सुनो, इन दोनों सेंटेंस में ही गलती है, दोनों सेंटेंस ही गलत है, क्योंकि याद रखना इंपॉर्टेंट बात, ट्रिक सुनो, ट्रिक जो आपको फंसाया जाएगा, ध्यान से सुनो, ध्यान से, ध्यान से। जब भी As Well As का इस्तेमाल होगा तो जो वर्ब आएगी ना, वर्ब वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगी। यानी अगर मेरा सब्जेक्ट शशि है और शशि क्या है भैया, सिंगुलर है, तो वर्ब भी क्या आएगी, सिंगुलर आएगी। या वर्ब क्या थी, क्या थी, क्या थी, क्या थी, लीव थी, तो यहां पे जो वर्ब लीव थी ना, लीव को बना के हम क्या कर देंगे, लीव्स करेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट के अकॉर्डिंग। तो यहां लीव नहीं होगा, लीव्स हो जाएगा। ऐसे जैसे वर्ब क्या है, she, as well as you are, are सही है क्या, यू के साथ एकदम आर की आवाज आती है, ऐसा लगता है सही है, लेकिन यू के साथ यहां ये are you को देख के नहीं लगाएंगे, हम हमारे वफादार रहेंगे इस सब्जेक्ट के साथ, शी को देख के लगाएंगे। तो यहां क्या आ जाएगा, इज आ जाएगा। क्लियर है? बस यही वाला सवाल आपसे इसी तरह का पूछा जाएगा, इससे ज्यादा कुछ खास पूछा नहीं जाएगा। Exam में क्या पूछा गया वो देख लो जल्दी से। भाई आपसे पूछा गया ही बॉट अ ड्रेस, उसने एक ड्रेस खरीदा, ठीक है, I agree, खरीदा, बहुत अच्छी बात है। As well as, As Well As क्या है फिर, अरे कलर चेंज नहीं हुआ क्या? अच्छा, As Well As क्या हुआ फिर? As Well As वॉच, उसने एक ड्रेस खरीदी, साथ ही एक वॉच भी खरीदी। पूछा गया कि As Well As इसमें क्या है, एक प्रेपोजिशन है, conjunction है, इंटरजेक्शन। <coughs> हंसी आ रही मुझे सवाल पे, आपके ये कंपटीशन exam में पूछा गया, तो बहुत आसान था, इसका जवाब conjunction था। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये चीजें आपको बहुत अच्छे समझ आएंगी। अभी समअप करते हैं, जितनी मैंने आपको ट्रिक समझाई है उन्हें समअप करते हैं 30 सेकंड के अंदर। भाई exam में जस्ट जाने से पहले ये बातें याद रखनी है। Not only But Also का अगर सवाल आएगा, टेंस की गलती होगी, ये याद रखना है। Although होगा उसमें दो कंट्रास्टिंग सिचुएशन एक दूसरे के अपोजिट, वो देखना है। Unless वाला होगा तो कोई एक्शन ओरिएंटेड होगा, कोई कंडीशन दे रखी होगी, वो याद रखना है। As Well As का सवाल होगा तो दो चीजें होंगी, एक चीज पे जोर दिया जा रहा होगा और जो वर्ब जाएगी वो किसके अकॉर्डिंग जाएगी, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। Either और का सवाल होगा और Neither Nor, दोनों में से ही कोई सा भी आ जाए, दोनों का सेम रूल रहेगा। क्या कि अगर सिंगुलर सब्जेक्ट तो सिंगुलर वर्ब, प्लूरल सब्जेक्ट तो प्लूरल वर्ब, और अगर एक प्लूरल एक सिंगुलर तो प्लूरल को बाद में रखेंगे और जो वर्ब होगी वो भी प्लूरल हो जाएगी। कोई बड़ा रूल था नहीं, कुछ भी नहीं था। ये सवाल पूछे जाएंगे, रस है, रस याद रखना। Since वाला होगा तो याद रखना मेनली किसके लिए पूछा जाएगा, रीजन बताने के लिए। रीजन कौन सा इंपॉर्टेंट रीजन नहीं होगा, उस रीजन की वजह से जो काम हुआ वो इंपॉर्टेंट होगा, तो Since आएगा। क्या क्लियर हो गया? हाँ क्लियर हो गया। इसी तरह की और वीडियोस चाहिए चाहिए चाहिए, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, इसको इतना लाइक से भर दो कि मैं मजबूर हो जाऊं आप लोगों के लिए इसी तरह का मजेदार कंटेंट बनाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, ये वीडियो सबको शेयर करो ताकि उन्हें पता चले कि इंग्लिश कितनी आसान है tricks के साथ करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे Dear Sir के साथ। All the best.